हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल इलेक्टिकल पाउर प्रो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम टांसफार्मर में लगे बुकुज रीले के बारे में जानेंगे कि यह क्या होता है कैसे वर करता है और इसकी ज़यरूत क्यों परती है दोस्तों टांसफार् के उपर एक एक वीडियो के मादियम से जानेंगे तो यह पहला वीडियो है भुकुज रीले पर तो चली हम भुकुज रीले को विस्तार से जानते हैं दोस्तों भुकुज रीले एक सेफ्टी डिवाइस है यह टांसफार्मर के सेफ्टी के लिए लगाया जाता है यहरी टा वोटा बड़ा fault तो बोकुज रीले हमें alarm signal डेता है और transformer को बंद कर देता है बोकुज रीले को केवल all filtering transformer में ही यूज किया जाता है बोकुज रीले transformer के main tank और кон słuifier को जोडने वाली pipe के बीच लगाता है जैसा कि आप image में देख सकते हैं, कंजरवेटर टैंक और मेंट टैंक के बीच में जो पाइप है, उसके बीच में ये जो पार्थ है, उसको ही बुखुज रिले करते हैं, जो भी टांसफार्मर 500 KBA के रेटिंग से उपर होता है उसमें ही बुखुज रिले यूज करते आए और जो भी ट्राशफार्मर 500 KVA के नीचे की rating का होता है उसमें Bukuj relay का use नहीं किया जाता है क्योंकि Bukuj relay stay costly आता है तो केवल 500 KVA की rating से उपर वाले transformer में ही Bukuj relay use किया जाता है तो अब हम लोग देखेंगी की Bukuj relay काम कैसे करता है Bukuj relay के अंदर circuit नहीं होता है मतलब बुकूज रिले पूरा mechanical work करता है दोस्तों जैसा कि आप image में देख रहे हो बुकूज रिले की उपर एक arrow बना हुआ है ये arrow indicate करता है कि बुकूज रिले का कौन सा side main tank में connect होगा और कौन सा side conservator tank में connect होगा जिस side arrow का direction है उस side conservator tank connect होगा और जो दूसरा side है उसको हम main tank से connect कर देंगे तो अब हम लोग बुकूज रिले के अंदर के construction को देख लेते हैं बुकूज रिले के अंदर दो mercury switch और एक float valve और एक flap होता है ये चारो main parts होते हैं इसमें से ये float alarm circuit के लिए और जो दूसरा flap है वो trip circuit के लिए यूच होता है एक mercury switch alarm वाले float पर connect रहता है और जो दूसरा mercury switch है वो trip circuit वाले flap पर connect रहता है इन दोनों mercury switch का outlet हम लोग बुकूज रिले के बाहर देते हैं जैसा कि आप image में देख सकते हैं उपर वाला जो slot है वो alarm circuit के लिए है और जो नीचे वाला slot है वो circuit breaker के लिए है तो दोस्तों अब हम लोग देखेंगे कि बुकूज रिले कैसे work करता है जैसा कि आप जानते हैं transformer के अंदर हम लोग winding और core का यूज करते हैं और जब भी current winding से flow होता है तो winding heat होने लगता है ये heat current के उपर depend करता है कि कितने amount में current flow हो रहा है अधिक मात्रा में current flow होने पर winding जल्दी गर्म होने लगती है जिससे insulation और winding जलने के chances रहते हैं तो insulation और winding को जलने से बचाने के लिए हम लोग transformer में oil का यूज करते हैं ये oil transformer को ठंडा रखता है और winding के बीच insulation का भी काम करता है transformer जब normal load पर होता है तो उसके अंदर कम heat उत्पन होती है और उस heat को oil absorb कर लेता है और जब भी transformer full load पर होता है तो heat ज़्यादा generate होती है ज़्याजर से oil भी ज्यादा heat होने लगता है और oil का level भी बढ़ने लगता है क्योंकि जब transformer oil ठंडा होता है तो वह कुछ गाढ़ा होता है और जब गर्म होता है तो वह पतला होकर फाइलने लगता है और उसमें से hydrogen gas बनने लगती है ये hydrogen gas main tank से conservator tank में pipe के थूर जाता है और pipe के बीच बुकुज relay होता है तो gas पहले बुकुज relay से होकर जाती है load जब ज़्यादा होता है तो gas ज़्यादा generate होती है और वो gas बुकुज relay में जाकर alarm वाले float को हिला देती है उसके वज़े से जो float है वो जुक जाता है और उस पर connected mercury switch का connection complete हो जाता है और alarm बजना start हो जाता है जिससे वहाँ के engineer load को दूसरे transformer पर दे देती है यह तो रही load 100% की near about condition में बट जब भी दोस्तों transformer में कोई छोटा fault create होता है जैसे की leakage current का ज्यादा हो जाना या core में कोई fault हो जाता है जब भी heat generate होता है और gas बनती है और वह वैसे ही alarm signal देता है जैसा की मैंने पीछे बताया अब समझते हैं third condition को वर्ले flap दोनों को इला देगी जिसे से float और flap जुग जाएंगे और circuit complete हो जाएगा और साथ ही साथ इसमे alarm भी बजने लगेगा और tripping system transformer को बंद कर देगा तो अगर transformer में कोई fault होता है तो winding जलने से पहले ही बुकुज रिले activate हो जाता है और circuit breaker को open कर देता है जिसे से हमारी winding जलने से बच जाती है और हमारा insulation भी नहीं जलता है तो बुकुज रिले transformer को safety provide करता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको हमारी इस वीडियो से knowledge मिला हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और ऐसे electrical knowledge वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें धन्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्य